सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका फिर से siskiyaan के एपिसोड नंबर 3 के अंदर। तो इसमें हम बात करेंगे कि रात को नेहा रन्नो के कमरे में आती है और रन्नो से अपनी कमर की मालिश करवाने के लिए बोलती है, क्योंकि वह अपनी कमर में दर्द बता रही होती है। कमर के दर्द का तो बस एक बहाना है दोस्तों, दरअसल यहाँ पर रेनो अपनी किसी दूसरे जख्म का इलाज करवाने के लिए आई होती है, लेकिन अचानक से इसका ये प्लान फेल हो जाता है क्योंकि रेनो का ससुर रेनो को अपने पास बुला लेता है। अब वो सुबह नए फोन पर किसी से बात कर रही होती है। इसकी ये बातें करते हुए फोन पर 1 घंटे से भी ज़्यादा हो जाता है, तो उसका हरामी ससुर उस पर उसको शक जाता है और वो उससे पूछता है कि तुमको बात करते हुए काफ़ी देर हो गई है, तुम किससे इतनी बातें कर रही हो। तो वो अपने ससुर को उल्लू बना देती है और उसको बोलती है कि बाबूजी, मैं अपने एक नए फ्रेंड से बात कर रही हूँ। तो ये बुड्ढा बोलता है, लेकिन तुमने तो मुझको कभी नहीं बताया कि तुम्हारी कोई फ्रेंड भी है। तो ये बताती है कि कल ही मेरी दोस्ती उससे हुई है और हम दोनों को गुड डे, मतलब एक साथ बैठकर दूसरे के साथ गप्पे लड़ाने में और भी मज़ा आता है। और इन दोनों में बहुत अच्छी तरीके से समझने के लिए नेहा उसको बोलती है कि तुम भी शरारत के दिन बढ़ गए हैं और वो करनी ही पड़ती है। तो नेहा बोलती है कि तुमने ठीक कहा, तुमने तो मेरी मुंह की बात छीन ली और तुम टेंशन मत लो, इन दोनों को सुधारने का मेरे पास एक प्लान है। अब अगले दिन नेहा रेनू के ससुर को सिखाने के लिए अपने बॉयफ्रेंड को डॉक्टर बनाकर उसको यहाँ पर बुला लेती है और रेनू का ससुर बोलता है कि मुझको डॉक्टर की क्या ज़रूरत है, जिस तरीके से बहू मेरी सेवा कर रही है मैं तो वैसे ही ठीक हो जाऊंगा। तो रेनू मुस्कुराकर बोलती है कि बाबूजी ऐसा नहीं हो सकता, अब आपको सेवा की नहीं एक डॉक्टर की ज़रूरत है। आप डॉक्टर बाबूजी से बोलती है कि बाबूजी आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए, क्योंकि मैं आपको ऐसा इलाज करूंगी कि आप एक ही हफ्ते में बिल्कुल ठीक हो जाओगे और अपनी बहू को भी भूल जाओगे। उसके बाद दोस्तों रेनो के मन में खुशी के लड्डू फूटने लगते हैं क्योंकि वो जल्द से जल्द इस बुढ़े से अपना छुटकारा पाना चाहती है। फिर ये डॉक्टर साहब को बोलती है कि डॉक्टर साहब आप अपना बैग लेके मेरे साथ आइए, मैं आपको अपना कमरा दिखा देती हूँ। अब इस बुड्ढे का पूरी तरह से पारा गर्म हो जाता है और वो अपने मन में सोचता है कि अगर घर में किसी को बुलाना ही था तो लेडी डॉक्टर को बुला लेते, कम से कम इससे मेरा इलाज कराने में मुझे मज़ा तो आ ही जाता। लेकिन यहाँ पे कहानी में ट्विस्ट ये आता है कि ये कहानी यहाँ पे एंड हो जाती है। जी हाँ, इसका एपिसोड नंबर 3 यहाँ पे समाप्त हो जाता है। और आगे क्या होगा ये जानने के लिए आप अगर हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में लगा हुआ बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे।